गुड मॉर्निंग, आज है 14 फरवरी और यह है intraday idea morning update, जिसमें आपको आज के लिए मार्केट का डायरेक्शन बताया जाएगा। एक बार डिस्क्लेमर जरूर रीड करें। तो आइए देख लेते हैं आज के लिए कैसा रहेगा पूरे दिन का मार्केट सेटअप। यस्टरडे वॉलेटिलिटी के बीच nifty 17,800 से नीचे गिरने के साथ बेंचमार्क इंडाइसेस 13 फरवरी को लगातार दूसरे सत्र में निचले स्तर पर बंद हुआ। सेंसेक्स करीब 250 अंक नीचे 60,431.84 पर और nifty पचासी दशमलव छह शून्य अंक नीचे सत्रह हजार सात सौ सत्तर दशमलव नौ शून्य पर बंद हुआ था। मिलेजुले ग्लोबल संकेतों के बीच बाजार की शुरुआत फ्लैट ओपनिंग पर हुई, लेकिन जल्द ही बियर्स ने मोर्चा संभाल लिया और nifty को 17,700 के स्तर के करीब खींच लिया। हालांकि अंतिम घंटे की खरीदारी ने कुछ intraday घाटे को मिटाने में मदद की। सात बजे की क्लोजिंग के हिसाब से sgx nifty ट्रेड कर रहा पॉजिटिव फ्लैट 17,815 के लेवल पे, जिसका सेगमेंट है कि अपना इंडियन मार्केट फ्लैट ओपन होने की संभावना है। एस एंड पी पाँच सौ सत्रह के अंत में एक दशमलव एक पाँच प्रतिशत चढ़कर चार हजार एक सौ सैंतीस दशमलव तीन दो अंक पर बंद हुआ। नैस्डैक एक दशमलव चार आठ फीसदी बढ़कर ग्यारह हजार आठ सौ इक्यानवे दशमलव सात नौ अंक पर, जबकि डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज एक दशमलव एक एक फीसदी बढ़कर चौंतीस हजार दो सौ छियालीस दशमलव एक तीन अंक पर बंद हुआ। यस्टरडे इंडेक्स सत्रह हजार आठ सौ उनसठ पर फ्लैट खुला और शुरुआती कारोबार में सत्रह हजार आठ सौ इक्यासी तक चढ़ गया, लेकिन उन लाभों को बनाए रखने में विफल रहा और शेष सत्र के लिए नेगेटिव रेंज 17,720 के एक दिन के निचले स्तर पर कारोबार किया। अंत में यह छियासी अंक नीचे सत्रह हजार सात सौ इकहत्तर पर बंद हुआ और डेली चार्ट पर एक बेरिश कैंडल फॉर्म किया। अब है nifty कॉन्ट्रैक्ट की 16 फरवरी वीकली एक्सपायरी। nifty के ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट फरवरी 16 के हिसाब से कॉल साइड 18,000 कॉल ऑप्शन में इंक्रीज हुआ हाई ओपन इंटरेस्ट और वही पुट साइड 17,500 पुट ऑप्शन में इंक्रीज हुआ हाई ओपन इंटरेस्ट। nifty को 17,650 के बाद 17,500 के लेवल पर महत्वपूर्ण सपोर्ट है और जब तक ये स्तर बने रहेंगे nifty 17,900 पर रेजिस्टेंस के साथ रेंज बाउंड बना रह सकता है। यस्टरडे bank nifty इकतालीस हजार पाँच सौ तिरसठ पर फ्लैट खुला और इकतालीस हजार छह सौ बासठ की शुरुआती टिक के बाद सत्र के पहले छमाही में यह एक दिन के निचले स्तर इकतालीस हजार एक सौ अट्ठावन पर पहुंच गया। बाद में यह इकतालीस हजार दो सौ से इकतालीस हजार चार सौ के रेंज में कंसोलिडेट हो गया और दो सौ सतहत्तर अंकों की गिरावट के साथ इकतालीस हजार दो सौ बयासी पर बंद हुआ। बैंकिंग इंडेक्स ने डेली चार्ट पर एक बेरिश कैंडल बनाया है क्योंकि उच्च क्षेत्रों में बिकवाली का दबाव देखा गया था और यह सत्र के अधिकांश भाग के लिए नकारात्मक क्षेत्र में कारोबार कर रहा था। अब है bank nifty कॉन्ट्रैक्ट की 16 फरवरी वीकली एक्सपायरी। bank nifty के ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट फरवरी 16 के हिसाब से कॉल साइड इकतालीस हजार पाँच सौ कॉल ऑप्शन में इंक्रीज हुआ हाई ओपन इंटरेस्ट और वही पुट साइड इकतालीस हजार पुट ऑप्शन में इंक्रीज हुआ हाई ओपन इंटरेस्ट। इंडेक्स पिछले छह दिनों से इकतालीस हजार एक सौ और इकतालीस हजार सात सौ पचास जोन के बीच ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है।
और अब इसे इकतालीस हजार सात सौ पचास और बयालीस हजार के लेवल की ओर बढ़ने के लिए इकतालीस हजार दो सौ पचास से ऊपर रहना होगा, जबकि इसके नीचे की पकड़ इकतालीस हजार और फिर चालीस हजार सात सौ पचास के लेवल की ओर कुछ कमजोरी देखी जा सकती है। एनएसई पर उपलब्ध अंतिम आंकड़ों के अनुसार एफआईआई ने 1322 करोड़ रुपए के शेयर खरीदे, जबकि डीआईआई ने 13 फरवरी को 521 करोड़ रुपए के शेयर खरीदे। यस्टरडे इंडिया विक्स सात दशमलव तीन तीन प्रतिशत बढ़कर बारह दशमलव सात पाँच से तेरह दशमलव छह आठ के स्तर पर पहुंच गया। यस्टरडे को इन स्टॉक्स के आए नतीजे, जिसमें पहला Zee entertainment enterprises. Zee entertainment enterprises ने अक्टूबर से दिसंबर 2022 तिमाही के लिए कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट में बानवे प्रतिशत की गिरावट के साथ चौबीस दशमलव तीन करोड़ रुपए दर्ज किया, जबकि एक साल पहले इसी अवधि में यह दो सौ निन्यानवे करोड़ रुपए था। दूसरा गुजरात गैस। गुजरात गैस ने क्वार्टर तीन एफ वाई तेईस के दौरान तीन हजार आठ सौ इक्कीस करोड़ रुपए के ऑपरेशन से कुल राजस्व दर्ज किया, जबकि पिछले वर्ष की इसी तिमाही के लिए यह पाँच हजार दो सौ इकतालीस करोड़ रुपए था। तीसरा सिटी यूनियन बैंक ने वित्तीय वर्ष तेईस की तीसरी तिमाही के परिणाम घोषित किए। बैंक ने तेरह परसेंट की वृद्धि दर के साथ क्यू तीन एफ वाई बाईस में चार सौ नब्बे करोड़ रुपए की तुलना में क्यू तीन एफ वाई तेईस के लिए पाँच सौ छप्पन करोड़ रुपए की शुद्ध ब्याज आय अर्जित की। नौ एम एफ वाई तेईस के लिए एन आई आई पिछले वर्ष इसी अवधि के लिए एक हजार चार सौ सोलह करोड़ रुपए के मुकाबले एक हजार छह सौ उनचास करोड़ रुपए रहा। आज इन स्टॉक्स के आ सकते हैं नतीजे। अदानी एंटरप्राइजेस, अपोलो हॉस्पिटल्स, बता India, Bharat forge, Biocon, Eicher Motors, Grasim industries, O N G C and Torrent power. आज के लिए नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने बीएचईएल और पंजाब नेशनल बैंक को जोड़ा है और अंबुजा सीमेंट्स और इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस को चौदह फरवरी के लिए अपनी एफ एंड ओ प्रतिबंध सूची में बरकरार रखा है। इंट्राडे स्टॉक्स का video pin comment and description में दिया है, आप देख सकते हैं। प्लीज वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching video. Happy trading.